जै आसापुरा माँ जै सचिया माँ जै पीर पितोरा नाडा कच्छनी कुड़ देवी मा आसापुरा मातानो मढध कच जगत जननी मा भवानी आसापुरानो विसाल मंदिर कच्छना लखपत तालुपा माँ अवेल छे यह देवी का जुना मंदिर का निर्मान आज से 1000 साल पहले एक देवचंद साहा नाम का वेपारी को माताजी ने सपने में आसिरवा दिया था देवचंद वानिया को बहुत संपति थी पर पुत्र नहीं था वो वेपार अरते राजस्तान से कच आया करता था जब ये आज जो माता जी का मंदिर है उस जगे पे पहार के पास वो अपना पड़ाव डालता था और डेवचंद को वहाँ बहुत शांती मिलती थी दूपर के टाइम जार के नीचे सोया था तो माता जी सपने में आया देवी ने कहा इस जगे पे मेरा मंदिर बना छे महीना तक मंदीर का दर्वाजा मत खोलना में समयव मा भवानी अंबा जगद जननी अपने मूड रूप में समयव भू प्रगट होंगी देवचंद माताजी का आदेश और आकासवानी सुनके बहुत खुश हुआ और अपना वेपार दंदा छोड़ के देवी का मंदीर का निर्मान कराने लगा एक दिन रात्री को देवी के अवाज आती है संकनाद होता है गंटा बज़ता है देवचंद बहुत खुश हुआ उस खुशी और खुशी में उसने उससे राह नहीं गया और उसने मंदीर का दर्वाजा खोल दिया छे मेने में एक मेना बाकी था दर्वाजा खुलने से देवी का मूर्ती आधी जमीन में और आधी बहार आ गई थी देवी ने बोला तुने उतावल किया लेकिन ठीक है जो हुआ सो हुआ अब मेरी स्तापना कर और तेरी पुत्र की आसा पूरी होगी उसने माता जी की स्तापना की और देवी के आसिरवाज से उनको पुत्र प्राप्ती हुई देवी ने आसा पुरन की तो उस देवी का नाम आसा पुरा से प्रख्यात हुई वही देवी मा आसा पुरा चवान रा राजपूतों की भी कुड़ देवी है जाड़े जा राजपूतों को अतूट सर्दा रखते हैं मा आसापुरा में जाड़े जा राजपूत कच्छका महाराजा जो भी कच्छका महाराजा बनता है वो अश्टमी के दिन नवरात्री में अश्टमी माता का मड में आते हैं और म आसापुरा का आसिरवाद लेते हैं और आसिरवाद के रूप में मा पत्री याने फूल देते हैं और पत्री कहां से आती है वो मा का चमतकार है और उस पत्री के उपर पूरे साल का अंदाज किया जाता है कि कैसा साल जाएगा पर देवी का चमतकार है और देवी जाडेजा राजपुतों के महान राजा जाम लाखा पूलाने महारा उसरी खेंगार जी और जाम रावल जैसे जाम राजपुतों के और जाम और कच्चका प्रागमल जी त्रीजा जो आज हैं जो सभी कच का महारा जा हुआ है वो अश्टमी के दिन माता का मढड़ देवी का दरसन जरू करते हैं और यह देवी देश देवी कही जाती है माता जी लाको सुर्दालों के रदय में लिवास करने वाली कच्च की कुण देवी के नाम से जाने जाती है और ये माता का मड जागीर के गादी पती राजा बावा के नाम से जाने जाते हैं और माता जी के परम भक्त होते हैं इनकी पेटी दर पेटी एक गादी पती होता है और उनके उपर देवी का पुर्ण किरपा रहती है और देवी के पुजारी के रूप में चवान कुल के राजपूत मा आसापरा की पुजा करते हैं पास में चाचरा कुंड है माताजी नवरात्री के नवदुर्गा के साथ में रास किलते हैं और वहां से एक गुपा है जो कहते हैं कि ये गुपा हिंगलाज माता बलुचिस्तान जाती है ये देवी हिंगलाज माता का दूसरा रूप है वहां देवी ने माईसा सुर राक्सस का वद किया था जो उदर का पत्थर है उससे धूप बनता है ये आसापरी धूप के नाम से जाना जाता है। गजरो रहे और कच्छी बाशानो कवी नानो डेरो देवराज गडवी मा आसापुरा का लाखो गर्बे भजन चंद दुआ साक्षी गुजराती और कच्छी बाशा में पूरी दुनिया में परख्यात किया है टोटल कच्छी माडूना दिल मा वस्वा वाली मा आसापुरा कच्छ ना लाखा पुलानी ना टाइम ती पूजाती आवी छे नवरात्री मा भक्तों ने सेवा अर्थियो ने सेवा जोई ने ऐसा लगता है कि टोटल डेव लोग इस प्रत्वी लोग पे आके भक्तों की सेवा करते हैं और ये देवी का चमतकार मा आसापुरा का चमतकार के बारे में सिंद का बादशा गुलाम शा कलोडा कच्छ के उपर चड़ाई किया था और जाते टाइम मा आसापुरा का घंट जो मंदिर में लगा है ओ लेके गया और रस्ते में देवी ने चमतकार बताया ओ पूरा जो इनकी सेना थी, और देवी ने अकास्वानी किया, जो मेरा घंट लेका है, वापिस जाके रक्या नहीं, तो सब अंदे हो जाओगे, तो उधर से गुलाम सा कलोड़ा वापिस आसापुरा का माता का मड़ आता है, और बुझ के अंदर सवा मन का घंट बना के मा आसापुरा को आगे रखा गया है उसके उपर लेख है कि वाजशा खुलामशा कलोडा की तरफ से माँ आसापरा को भेट अरपन किया है बाद में आसापरा ने उनको भी आशिरवाद दिया तो ऐसे कच्च की कुड़ देवी माँ आसापरा देश देवी माता जी का ये मंदीर कच्च के और पवितर भूमी होने से मंदीर का जैसे अमिता बच्चन ने का है कच्च नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा और तारक मेंता का उल्टा चस्मा में जेठा लाल कहता है आउं कच्ची मारू आ यां मा आसापरा जो भक्ताईयां ये असाँ जी कच जी कुड़ देवी आये मा आसापरा डेश देवी के मुझापन सादर प्रणाम जे माताजी, जे आसाप्रा मा, जे सचिया माता, जे पीर पितोरा डाडा, जे रुद्रानी मा, जे रवेची मा, जे भगवती देवी मा, दुर्बा माता, जे पीर पितोरा डाडा